दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है स्टैटिक जीके और स्टैटिक जीके में आज हम बात करने वाले हैं jal parivahan के बारे में। तो jal parivahan देखते हैं हम, केंद्रीय अंतर्देशीय जल प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? भारत में केंद्रीय अंतर्देशीय जल प्राधिकरण की स्थापना 1986 में हुई, उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुई। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में जो है बनाया गया। और इसकी स्थापना के साथ साथ ही जो भारत व्यापारिक जहाजरानी बेड़े की दृष्टि से विश्व के प्रथम 20 देशों में शामिल हो गया। मतलब इससे पहले विश्व में ऐसे 19 देश थे जो अंतर्देशीय जलमार्ग का उपयोग कर रहे थे, लेकिन भारत ने 1986 में शुरू किया। इस प्रकार जो है भारत बीसवां देश बन गया। और national water way फर्स्ट की स्थापना जो है की, और इसकी दूरी थी 1620 kilometre. National waterway first 1620 kilometre लंबाई का था। और ये कहाँ से कहाँ तक था? इलाहाबाद से लेकर के हल्दिया तक था और है। और ये किस नदी पे है? ये गंगा नदी पर बनाया गया। फिर देखते हैं second national waterway second. National waterway second आठ सौ इक्यानबे किलोमीटर का है और ये सदिया से धुबरी तक चिन्हित किया गया और इस पे जो है परिवहन शुरू किया गया। सदिया से धुबरी तक किस नदी पे? ब्रह्मपुत्र नदी पर यह शुरू किया गया। तो ये सदिया से धुबरी, ये सदिया कहाँ पे है? ये आसाम में है। तो जो है सेकंड National water way सदिया से धुबरी तक और किस नदी पर है? ब्रह्मपुत्र नदी पर। ये पूछते हैं कि national second national waterway कहाँ से कहाँ तक है? तो सदिया से धुबरी तक, और नदी पूछे तो ब्रह्मपुत्र नदी। इसी प्रकार पहला पूछे तो इलाहाबाद से हल्दिया तक है और नदी पूछे तो ये गंगा नदी पे है। तीसरा है national water way थर्ड, इसकी लंबाई है 205 किलोमीटर और ये कोल्लम से कोट्टम तक है। कहाँ तक? कहाँ से कहाँ तक? कोल्लम से कोट्टम तक। कोल्लम से कोट्टम ये कहाँ पे है? ये केरल में है। कहाँ पे है? केरल में है, केरल में। और ये किस नदी पे है? ये चंपकार चंपाकारा नदी पर है। फिर हम देखते हैं national waterway fourth. National waterway four ये एक हज़ार पंचानबे किलोमीटर का है, one zero nine five kilometre का है और ये काकीनाडा से पुदुचेरी नहर तक है। और ये कहाँ पे है? ये काकीनाडा से पुदुचेरी नहर पे, और ये लमसम ये तमिलनाडु में है। कहाँ पे? तमिल में है।
और ये कृष्णा और गोदावरी नदी पर ये है। नेक्स्ट हम देखते हैं नेशनल वाटरवे फाइव। तो नेशनल वाटरवे फाइव जो है छः सौ छः सौ तेईस किलोमीटर का है। तो ये तलचर से धमरा तक है। तलचर और धमरा ये कहाँ पे है? ये उड़ीसा में है। कहाँ पे है? उड़ीसा में है। और ये किस नदी पे है? ये ब्रह्म, ये ब्रह्मांड।